हेलो दोस्तो मैं डॉक्टर एके अजाद और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल मेडिकल दोस्तो अभी देखा जाए तो सर्दियों का मौशम काफी तेज चल रहा है यानि कि ठंड काफी ज्यादा पड़ रहा है और इस वक्त खुजली की समस्या से लोग काफी परशान दूस्तो मैं बता दूँ खुजली की समस्या गर्मी हो या थंडी हो दोनों कंडिशन में देखा जाता है गर्मीं में पसीना की वज Physics शरीर पे खुजली होता है और खंडीयों में साफ सफाई ना रखने की वज़़े से ज्यादा गरम कपड़े पहनने की वजय से भी खुजली की शमस्या देखी जाती है। खुजली दो तरह के होते हैं दोस्तों, एक सूखी खुजली और एक गीली खुजली, गीली खुजली में आपको पीले पीले दाने पूरे शरीर पर निकल जाते हैं, और जब आप उनको खुजलाते हैं तो दाने फूड जाते हैं और उसके पंचे जो है यानि कि उसका पानी जो है आपके शरीर के अन्य पार्ट पर लग जाता है जिससे वो खुजली एक जगह से दूसरे जगह तक फाइलने लगता है और सूखी खुजली की बात करें तो जानीर पे पूरे फाइले रहते हैं रेट कलर के दाने होते हैं या फिर दाने नार्मल स्कीन कलर के होते हैं और खुजली काफी ज्यादा होती है हम दो दो चार-चार मिनट तक एक ही जगह पर बार बार खुजली करते हैं कई बार खुजली इतनी ज्यादा करते हैं कि चमड पारियल का तेल या फिर नीब का तेल इन तरक के तेल का इस्तमाल करते हैं लेकिन इससे भी हमारी खुजली जड़ से खतम नहीं होती और जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो भी हमें क्रीम और लोशन देता है लेकिन वो भी क्रीम और लोशन काम सही तरीके से नहीं करत क्योंकि दोस्तो सूखी खुजली के लिए एक जो बेहतरिन लोशन आता है उसी के बारे में मैं पूरी जानकारी दूँगा आप उसे कैसे अपने बॉडी पाय अपलाई करेंगे कितने दिन में आपको फायदा नजर आएगा कितनी प्राइज होती है कौन सा कमपोजीशन होता है जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में तो वीडियो में अंते तक जरूर बने रहे हैं दोस्तो एक बहुती बेहतरिन लोशन है जिसका नाम है इसके बोमा लोशन जो की आप स्क्रीन पे इधर देख सकते हैं यह आपको कुछ इस तरह के बोटल पायक में मिल जाता है 100 ml की बोटल होती है जिसे बनाती है ग्लिन मार्क कमपनी जो की काफी अच्छी और ट्रस्टेड कमपनी है साथी दोस्तों मैं बता दूँ इसकी प्राइस की बात करूँ तो यह आपको 108 रुपे में 100 ml का बोटल पूरे इंडिया में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है इसके कमपुजिशन की बात करें तो दोस्तों इसमें गामा बेंजिन हेक्सा कॉल्डराइड आपको 1% देखने को मिलता है जो की लोशन बेस में बना गया है दोस्तों इस लोशन की ये खासियत है कि ये जब आपके पूरे शरीर पे खुजली हो जाता है तो उस दोरान आप कोई ट्यूब अगर 10-15 गराम के लेते हैं तो पूरे शरीर पे सही तरीके से नहीं लगा पाते हैं अगर लगाते भी हैं तो एक दो दिन में आपका ट्यूब खतम हो जाता है और आपको फायदा नहीं मिलता तो दोस्तों मैं बता दूं गामा जो ये इसके बोमा लोशन है ये एक पेटेंट मेडिसीन है और लोशन बेस में बनाए गया है जिससे आप अपने शरीर पे पूर इन दिन के ही लगाने से आपकी भेंकर से भेंकर सूखी खुजली की शिकायत हो जड़ से खतम हो जाती है आपको कोई खानी की मेडिसीन नहीं लेनी पड़ती लेकिन दोस्तों ये एक एलोपैतिक लोशन है यानि कि इसको इस्तमाल करने से पहले एक बार अपने नजदी की से सला ले ले उसके बाद ही आप इसका इस्तमाल करें दोस्तों बात करें इसे आप किस तरह से अपने बॉड़ी पर अपलाई कर सकते हैं दोस्तों इस लोशन की खासियत यह है कि इसे बच्चे हों बुजूर्ग हों बड़े हों सभी लोग अपने स्कीन पर अपलाई करते ह यह सभी की स्कीन की टाइब सुटेबल बनाये गया है तो दोस्तों इसे लगाना कैसे इसे आपको रात में सोने के टाइम गर्दन से नीचे पूरे शरीर पे इस लोशन से आपको पूरे अच्छी तरह से मिलावट करना है और उसके बाद अपने शरीर पे अच्छी तरह से जड़ से खतम हो जाएगी तो यह था दोस्तों इसको इसके बोमा लोशन के बारे में सब कुछ उमीद करता हूं कि वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब